हाई फ्रेंद से समीर यह और समेज रिवर्म में आपका स्वागत है दोस्तों मैं आज आज आपको टॉप 5 लैप्टाउस बताने वालो जो आप 60,000 प्राइस पॉर्ण के अंदर पॉचेस कर सकते हो इन लैप्टाउप की मता से आप वेब डिजैनिंग कर सकते हो वीडियो बिलते है राम अपग्रेड के या फिर मेमरी अपग्रेड के वह सारे भी आपको बताने वाला हूँ और यह सारा डेटा मैंने हरे कंपनी के टेकनिकल एक्सपर्ट से कॉल करके कंफर्म किया है तो जो भी इंफोर्मिशन आज आज आपको बताऊंगा सारा फुल प्रूफ है आपको फिकर करने की कोई भी जरूरत नहीं है जो भी यहाँ पर नए वीवर्स हैं उन्हें बता दूँ कि अल्रेडी मैंने टॉप 5 लैप्टॉप के उपर और चार वीडियो बना दिये हैं उनमें से दो है टॉप 5 अंडर 40,000 और 50,000 प्रोड़क्टिविटी के लिए इसी भी एक लैप्टॉप को अगर आपको पॉचेस करना है या फिर इनकी प्राइस जो है रियल टाइम में चेक करनी है तो मैंने इन सारों के पॉचेस लिंक्स जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया है वाल से आप उन्हें चेक कर सकते हो तो चलेगा स्ट करते हुए जाएगा प्रोसेसर दोस्तों इसमें इंटल का 10th generation i5 लगा हुआ है 1035g1 मॉडल है वेब डिजाइनिंग वीडियो एडिटिंग यहां तक की गेमिंग भी इसमें इसली हो जाएगी राम दोस्तों इसमें 8GB ऑन बोर्ड मिलती है अनफॉर्टुनेटली एक्सपांशन का इसम nvme type मिलती है जो प्रोसेसिंग स्पीड होगी वह बहुत ही बढ़िया होने वाली है जी प्यू इसमें आपको nvidea का mx250 मिलता है 2gb की प्रोसेसिंग मेमरी है आपको यहां पर भी कोई दिकत नहीं होगी डिस्प्लेश इसमें 14 इंच अपो मिलता है काफे लाइट वेट है बट इसमें आपको ms office नहीं मिलता है जो प्लेश नोट एट पोर्ट की बात करें गाइस तो सबसे पहले आपको power jack मिलता है then is the HDMI port उसके बात USB 3 port मिलता है and finally is the USB Type-C right side में आपको सफ USB 2.0 को port मिलता है and audio combo jack है यहां पर आपको SD card का slot या फिर RJ45 का jack नहीं मिलता जो प्लेश नो it is 6 keyboard इसका backlight है but he full-sized नहीं है so please note that इसमें extra feature दोस्तों आपको fingerprint sensor मिलता है for the security purpose so यह काफी अच्छा add-on इस laptop में है finally दोस्तों battery backup की बात करें तो इसमें आपको 48Wh की battery related मिलती है and considering the hardware of this laptop guys आपको easily 5-6 गंटे की backup मिल जाहे की on heavy uses number 4 on this list is asus vivo book 14 इसकी price अभी आप देख सकते हो 60,000 है obviously अगर इसे sale में purchase करते हो तो यह आपको और बी discount मिल जाएगा processor दोस्तों इसमें Intel का i5 10th generation ही लगा हुआ है 10 210U model है which is also capable enough for web designing editing and even gameplay RAM इसमें आपको 8GB inbuilt मिलती है dual channel पर रहनोता है 4GB onboard है और 4GB XTK जिसे आप replace कर सकते है with the 8GB और finally इसे 12GB तक upgrade कर सकते हो आप storage इसमें आपको dual मिलता है 256GB की इसमें NVMe type SSD मिलती है plus इसमें 1TB की 5400 RPM पर rated HDD मिलती है so that is a good option obviously इसे भी आप expand कर सकते हो when needed GPU दोस्तों इसमें आपको NVIDIA का MX230 मिलता है again 2GB memory इसमें मिलती है यह भी दोस्तों एक 14-inch model है 14-inch की full HD screen अपको इसमें मिलती है यह भी comparatively lightweight है 1.5 kg इसका weight है so office की बात करें guys तो इसमें भी आपको Windows 10 Home मिलता है and again guys इसमें भी आपको MS Office नहीं मिलता so please note that physical ports की बात करें तो left side में सबसे पहले है power jack then is the HDMI port उसके बाद USB 3.2 का एक आपको port मिलता है then is the type C port finally is the 3.5 mm audio combo jack right side में आपको सबसे पहले यह USB 2.0 का port मिलता है and is the micro SD card reader इसमें दोस्तों आपको RJ45 का jack नहीं मिलता so please note that wireless connectivity में guys इसमें आपको Bluetooth का 4.2 version मिलता है and Wi-Fi का 5 version है keyboard दोस्तों आपको इसका backlit ही मिलता है unfortunately it is also not the full-sized keyboard इसमें दोस्तों आपको extra feature में आगे fingerprint sensor मिलता है which is also good add-on for the security feature final दोस्तों बात करें battery की तो इसमें आपको 65Wh charger मिलता है which supports the fast charging और इसमें आपको 37Wh rated battery मिलती है so considering the hardware of this laptop maximum आपको 4-5 गंटे तक कही backup इसमें से मिलेगा number 3 on this list is Mi Notebook Horizon Edition इसकी price अभी आप देख सकते हो 60,000 है obviously अगर इसे sale में purchase करते हो तो यह आपको और भी discount मिल जाएगा processor दोस्तों इसमें Intel का i7 10th generation लगा हुआ है 105010U model है यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात clear करके बता दू इसका जो performance है on paper इस list के बाकी processor से कुछ जादा बढ़िया नहीं है let me show you with the proof आप यहाँ पर देख सकते हो 102010U model सिर्फ एक से दो परसेंट एक्स्ट्रा performance अपको मिलती है और इसे 1035G1 से compare करें तो सिर्फ एक परसेंट एक्स्ट्रा performance आपको i7 model से मिल रहा है तो आपको यह assumption नहीं करना है कि हर एक i7 model i5 से काफी जादा एक्स्ट्रा performance देता है यह वाला model अपने देखा गाईज इसमें roughly आपको एक परसेंट का ही difference देखने को मिलता है उसके बात गाईज राम की बात करें तो इसमें आपको 8GB onboard fixed memory मिलती है यह upgradable नहीं है इसमें आपको 512GB के NVMe type SSD मिलती है GPU इस laptop में इस list का सबसे बढ़िया है NVIDIA MX350 लगा वहां मिलता है 2GB की memory है गेमिंग के लिए guys compare to other laptops यह काफी अच्छा performance देगा यह भी दोस्तो 14-inch model आपको मिलता है काफी slim laptop है और काफी lightweight भी है 1.33 kg है यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात note करनी है unlike other models in this list यहाँ पर आपको webcam जो है वो integrated नहीं मिलता आपको externally carry करना होगा software's में guys इसमें आपको Windows 10 home pre-loaded मिलता है बट इसमें भी दोस्तों आपको MS office pre-loaded नहीं मिलता physical ports की पाइब करें तो left side में सबसे बले आपको USB 2.0 का port मिलता है देन इस तो audio combo jack right side में आपको charger मिलता है HDMI का port मिलता है USB type 3 का port मिलता है और उसके बाद USB type C इतनी ports आपको मिलते हैं इसमें दोस्तों आपको SD card का slot या फिर RJ45 का jack नहीं मिलता wireless connectivity की बात करें तो इसमें Bluetooth का 5 वर्जन है और Wi-Fi का भी 5 वर्जन आपको इसमें मिलता है keyboard इसमें भी दोस्तों आपको backlit मिलता है बट यह full-sized keyboard नहीं है so please note that final guys इसकी जो बैटरी है 46 watt आर पे rated है 65 watt आर के adapter के साथ आता है fast charging support करता है considering the hardware of this laptop आपको maximum path से 6 गंटे तक कही backup इसमें से मिलेगा number 2 on the list is Acer Aspire 5 इसकी किमत दोस्तों आप देख सकते हो 58,000 आवी फिलाल चल रही है इसमें processor आपको अगें Intel का i5 ही मिलता है 10th generation है 10-2010U model है RAM इसमें आपको inbuilt 8GB की मिलती है से आप 20GB दागे expand कर सकते हो storage इसमें आपको 512GB की SSD मिलती है M.2 NVMe type है GPU इसमें NVIDIA का MX250 मिलता है 2GB की memory है इसका display दोस्तों 15.6 inch का है full HD LED display मिलता है laptop का weight guys 1.8 kg आपको मिलता है which is average considering the size so office की बात करें guys तो इसमें आपको again Windows 10 home pre-loaded मिलता है और MS office इसमें आपको built-in नहीं मिलता so please note that physical connections की बात करें तो सबसे पहले power port मिलता है उसके बाद RJ45 का jack है HDMI का port है 2 USB 3K आपको ports मिलते हैं और finally यहाँ पर USB type-C मिलता है on the other side आपको USB 2.0 का port मिलता है और audio combo jack मिलता है यहाँ पर दोस्तों आपको सिर्फ SD card का slot नहीं मिलता so please note that wireless connectivity में आपको Bluetooth का 4.2 version मिलता है और Wi-Fi आपको 5 version ही मिलता है keyword दोस्तों इसमें backlight मिलता है and this is the full-faced keyword productivity के लिए काफी बढ़िया रहेगा यह final दोस्तों बात करें battery की तो 48WR की rated battery मिलती है यह भी 65W charger के साथ आता है fast charging support करता है considering the hardware इस laptop में से आपको maximum 5-6 गंटे तक कही backup मिलेगा and finally number one on this list is Lenovo IdeaPad S340 इस laptop का दोस्तों मैंने dedicated video review किया है already यह मैं personally own करता हूँ यह laptop दोस्तों मैंने personal 50,000 में purchase किया था but फिलाल इसकी जो prices है यह 60-63,000 में vary होते है यह अगर sale में purchase करते हो तो obviously आपको 60 के अंदर मिल जाएगा processor इसमें दोस्तों Intel का i5 10 generation लगा हुआ है 1035 G1 model है इसमें RAM इसमें दोस्तों 8 GB मिलता है 4 plus 4 GB है 4 GB onboard है 4 GB की XTK जिसे आप replace कर सकते हो with 16 GB so maximum यह laptop 20 GB तक RAM support करता है storage इसमें development मिलता है 256 GB के NVMe type SSD है और 1 TB की 5400 RPM पर rated HDD मिलती है दोनों को obviously आप expand कर सकते हो whenever needed GPU इसमें आपको NVIDIA का MX250 मिलता है जो की 2 GB memory के साथ आता है यह जो है guys 15 inch model है 15.6 inches की इसकी display है full HD IPS LED panel है anti glare काफी बढ़ी output है इसका 1.8 kg इस laptop को weight है considering the hardware and the size of this laptop I would say it is average यह laptop है guys इसमें आपको 180 degree lead opening मिलती है यह एक ही laptop इस list का है जो यह feature करता है Soffice की बात करें तो इसमें आपको Windows 10 home rebuild मिलता है और दोस्तों यह एक ही laptop है इस list का जिसमें आपको MS Office भी lifetime version के साथ मिलता है So आपको यह MS Office बाहर से install करने की या फिर purchase करने की जरूरत नहीं होगी Physical ports की बात करें तो left side में सबसे पहले power jack मिलता है RJ4D5 का jack नहीं मिलता Wireless connectivity में इसमें आपको Bluetooth का 4.2 version मिलता है और Wi-Fi का 5 version है Keyboard जो है इसमें backlight मिलता है And it is full flashed keyboard guys So आपको यह productivity में काफी मदद करेगा Extra feature की बात करेगा इसमें जो आपको camera मिलता है वह privacy shutter के साथ आता है जिसे आप manually open या फिर close कर सकते हो Final दोस्तों battery backup की बात करें तो सबसे आदा battery इसी में मिलती है यह 52.5 watt hour पर rated है इस laptop को personal दोस्तों मैं 6 मैंने से daily use कर रहा हूँ और इसका battery backup जो guys easily मुझे 6-7 गंटे तक मिल जाता है So that was it from today's video guys उमीद का तो आपको यह video helpful रहा होगा If yes then please इस video को like करे जादा से जादा शेर करें और comment करें अगर आपको कोई bit out हो अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो please इस चैनल को subscribe करें नीचे rate button को click कर सकते हो या फिर यहाँ पर आप click कर सकते हो to subscribe to this channel and please press the bell icon ताकि मेरे upload के के सारे new videos के update अब तक पहुत सके Thank you very much for watching this video के जादा आपको, कि चैनल-अएर and atteा एषफ करें के यजड से जाईψेब उनात कर घंग। को प्र Hide-O